आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट फ़ोन्स जो आप लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास परचेज कर पाएंगे। साथ ही इन सभी फ़ोन की अच्छाइयाँ और कमियों के बारे में बताएंगे। इस वीडियो में बेस्ट डिस्प्ले, ज़बरदस्त कैमरा और पावरफुल प्रोसेसर वाला फ़ोन आपको मिल जाएगा। पहला फ़ोन हमने रखा है Realme GT Neo 3, जिसकी प्राइस है चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एट जी बी रैम और two fifty six G B internal storage के साथ। इस फोन का थिकनेस eight point two M M है और इसका वेट एक सौ अट्ठासी ग्राम है। यह phone six point seven inch full H D plus super AMOLED display के साथ आता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव दिया गया है। इस फोन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम वन थाउजेंड निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाता है। एच डी आर टेन और वाइड वाइन एल वन का भी सपोर्ट दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो सोनी के सेंसर और ओ I S के साथ आता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा पंच होल के साथ मिल जाता है। इस कैमरे से फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की तो इसमें लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100 का पावरफुल चिपसेट, जिसमें 5G के नौ बैंड दिए गए हैं। वेपर कूलिंग सिस्टम का भी उपयोग किया गया है, जिससे यह फोन को जल्दी हीट होने से बचाता है। इस फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट मिलता है, जिससे इसकी आवाज बहुत क्लियर और लाउड हो जाती है। इसमें मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसमें सिर्फ दो सिम लगा सकते हैं। इस फोन में three point five M M audio jack नहीं दिया गया है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इस फोन में पाँच हजार एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 80 वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। अब इस फोन की खूबियों की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले बहुत अच्छा दिया गया है। डिस्प्ले से आपको कोई शिकायत नहीं होगी। इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है उसका परफॉर्मेंस बहुत बेस्ट दिया गया है और इसका कैमरा बेस्ट क्लास का है। कैमरे से आपको कोई शिकायत नहीं होगी। इस फोन का बैटरी बैकअप बहुत अच्छा दिया गया और चार्जिंग की स्पीड बहुत बेस्ट है। यहाँ पे पांच चीजें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है कैमरा, तीसरा है प्रोसेसर, चौथा है कूलिंग सिस्टम, पांचवा है एट्टी वाट का फास्ट चार्जर। अब इस फोन के कमियों की बात करते हैं तो इसके यूआई में ब्लैकबेरी और एड्स आते हैं और इसमें कोई आईपी सर्टिफिकेशन नहीं दिया गया है और ना ही मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलता है। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। अगला फोन है Xiaomi 11T Pro 5G, जिसकी प्राइस है चौंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, एट जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फोन का थिकनेस eight point eight M M है और इसका वेट दो सौ चार ग्राम है। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले की तो इसमें six point seven inch full H D plus super AMOLED ten bit display दिया गया है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम वन थाउजेंड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। डिस्प्ले में एच डी आर टेन और वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट मिल जाता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव दिया गया है। इस फोन के बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो सैमसंग के सेंसर के साथ आता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 5 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस दिया गया है। इस कैमरे से 8K और 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा आपको दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का पावरफुल चिपसेट लगा हुआ है। इस फोन में I P fifty three की रेटिंग दिया गया है, जिससे हल्का फुल्का पानी गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें दो सिम लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसमें three point five M M audio jack नहीं दिया गया है और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इस फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है और कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट दिया गया है, यानी कि जहां नेटवर्क इशू होता है वहां पे कैरियर एग्रीगेशन बहुत हेल्प करता है। इस फोन में I R blaster भी मिल जाता है, यानी इस फोन को आप रिमोट की तरह यूज कर सकते हैं। इस फोन में पाँच हजार एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए वन ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है, जिससे बैटरी को फुल चार्ज करने में लगभग बीस से पच्चीस मिनट का समय लगता है। अब इस फोन की खूबियों की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले बहुत अच्छा दिया गया है और इसका कैमरा बेस्ट क्वालिटी का है और इसमें वन ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है, जो बैटरी को बहुत फास्ट चार्ज कर देता है। इसमें फाइव जी के तेरह बैंड दिए गए हैं जो बहुत बेस्ट है। इस फोन में पांच चीजें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है कैमरा, तीसरा है प्रोसेसर, चौथा है वन ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जर और पांचवा है तेरह फाइव जी के बैंड। अब इस फोन के कमियों की बात करते हैं तो इस फोन के यूआई में हल्के फुल्के ब्लर बेड देखने को मिल जाते हैं और इसमें हल्का हीटिंग इशू हो सकता है और इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इस फोन में three point five M M headphone jack नहीं मिलता है। अगला फोन है वन प्लस नाइन आर टी, जिसकी प्राइस है बयालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एट जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ, लेकिन यह ऑफर में आपको पैंतीस हज़ार के आसपास मिल जाता है। इस फोन में six point six two inch full H D plus full AMOLED display दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव मिलता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम थर्टीन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है और एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिल जाता है। अब इस फोन के कैमरे की बात करें तो इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जिसमें सोनी का सेंसर और ओ I S का भी सपोर्ट मिल जाता है। 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K और फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा पंच होल के साथ 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। इससे फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का पावरफुल प्रोसेसर मिल जाता है। यह फोन आठ फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है। इस फोन में large size vapour cooling system दिया गया है, जिससे यह फोन जल्दी हीट नहीं होता है और हैवी गेमिंग बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसमें केवल दो सिम लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है और इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है। Three point five M M audio jack नहीं दिया गया है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इसमें चार हजार पाँच सौ एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए सिक्सटी फाइव वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। अब इस फोन के प्रोस की बात करें तो इस फोन का बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन बहुत अच्छा दिया गया है, क्योंकि बैक में ग्लास और फ्रेम एल्युमिनियम का दिया गया है।
इसका कैमरा बेस्ट है और इसमें डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छे से दे रखी है। इसका प्रोसेसर ज़बरदस्त है और साथ में वेपर कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है। यहाँ पे चार चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी हैं। पहला है डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी, दूसरा है कैमरा, तीसरा है डिस्प्ले और चौथा है प्रोसेसर। अब इस फोन के कॉन्स की बात करें तो इसमें 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं दिया गया है और ना ही मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलता है और इस फोन में IP53 की रेटिंग भी नहीं दिया गया है। अगला फ़ोन है I Q nine five G जिसकी प्राइस है पैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एट जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। फ़ोन में six point five six inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है। डिस्प्ले टेन बिट और एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए स्कॉट सनसेशन ग्लास का उपयोग किया गया है। इसके बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो जिम्बल स्टेबलाइजेशन के साथ आता है। 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है जो 2x ऑप्टिकल जूम को सपोर्ट करता है। इस कैमरे से 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा पंच होल के साथ दिया गया है। इससे फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें कैमरा बहुत जबरदस्त दिया गया है। इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस का फाइव जी चिपसेट लगा हुआ है। इस फोन में आठ फाइव जी के बैंड दिए गए हैं। इसमें वेपर कूलिंग सिस्टम का भी उपयोग किया गया है जिससे फोन बहुत कम हीट होता है। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट भी मिल जाता है। इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं मिलता है। इस फोन में एक साथ दो सिम लगा सकते हैं। मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं दिया गया है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। इस फोन में चार हजार तीन सौ पचास एम एच की बैटरी लगा हुआ है और इसी को चार्ज करने के लिए 120 वाट का सुपर फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है। अब इस फोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसका डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा दिया गया है क्योंकि इसके बैग में ग्लास और फ्रेम एल्युमिनियम का दिया गया है और डिस्प्ले जबरदस्त क्वालिटी का मिल जाता है। इस फोन में जिम्बल कैमरा स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट दिया गया है जिससे कैमरा क्वालिटी बहुत बेहतरीन हो जाता है और 120 वाट का सुपर फास्ट चार्जर दिया गया है जिससे बैटरी बहुत फास्ट चार्ज हो जाती है। इस फोन में चार चीजें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन, दूसरा है डिस्प्ले, तीसरा है कैमरा और चौथा है 120 वाट का सुपर फास्ट चार्जर। अब इस फोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इस फोन का बैटरी बहुत कम दिया गया है। इसमें मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है और ना ही 3.5 mm ऑडियो जैक दिया गया है।